नमस्कार दर्शकों, प्रणाम मित्रों, हमारी YouTube channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आ, आज का ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, इसे ध्यान से देखिएगा बिना स्किप किए। I will also uh, speak in English, so those who do not understand Hindi, they can skip the video to the halfway to listen in English. Otherwise, those who understand Hindi, जो हिंदी समझते हैं वो uh, शुरुआत का आधा पोर्शन देखें और जो इंग्लिश समझते हैं उनके लिए बाकी का आधा पोर्शन दूसरे आधे में इंग्लिश में होगा। तो ये वीडियो हिंदी और इंग्लिश दोनों में मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। साथ ही हमारी दूसरी यूट्यूब चैनल है make money with stock market guru Anand ji, उसमें भी ये वीडियो अपलोड होगा और आगे चल के मैं प्रयास करूंगा कि ये जो चैनल है अनुभवी पंडित, इसमें केवल एस्ट्रोलॉजी के वीडियोस रखूंगा और जो दूसरी चैनल बनाई है उसी में stock market के ही वीडियो सिर्फ उसमें होंगे। फिलहाल ये वीडियो दोनों चैनल पे अवेलेबल होगा। तो जो भी दर्शक हमारे stock market में इंटरेस्ट रखते हैं, इन्वेस्टमेंट ट्रेडिंग में इंटरेस्ट रखते हैं, वो हमारी YouTube channel make money with stock market guru Anand ji, उस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें। बाकी प्रेडिक्शन, एस्ट्रोलॉजिकल प्रेडिक्शन के सारे वीडियोस मैं इसी चैनल पे रखूंगा, अनुभवी पंडित चैनल पे। तो बहुत सारे दर्शक हमारे हैं जिन्होंने हमें रिक्वेस्ट किया था कि मार्च दो हज़ार इक्कीस में copper बहुत गिरा है, तो उसके बारे में कोई वीडियो बना करके बताइए कि उसमें क्या trading tips थी, क्या एडवाइजरी सर्विस थी और कैसे हमने अपने क्लाइंट्स को गाइड किया। तो उनकी रिक्वेस्ट भी थी और आ, मैंने पहले भी सितंबर दो हज़ार बीस में वीडियो बनाया था, उसमें बहुत ही क्लियरली कहा था कि copper को कुछ महीनों के लिए बाय करके रखना चाहिए, बहुत ही अच्छा प्रॉफिट होगा। तो सितंबर दो हज़ार बीस में जब मैंने वो वीडियो बना करके डाला था इसी चैनल पे, तो उस समय copper का रेट चल रहा था पाँच सौ चौबीस रुपीस। एग्जैक्टली थर्टींथ सितंबर के दिन वो वीडियो हमने अपनी यूट्यूब चैनल पे अपलोड किया था और उसमें हमने सभी Commodities के ऊपर Technical Analysis प्रस्तुत किया था। Gold, silver, copper, natural gas सभी के विषय में हमने चर्चा की थी, क्रूड ऑयल के विषय में भी चर्चा की थी। उसमें विशेष रूप से मैंने copper के लिए कहा था कि copper को कुछ महीनों के लिए बाय करके रखना चाहिए। उस समय copper का रेट पाँच सौ चौबीस रुपीस था, उसके बाद वो पाँच सौ रुपीस तक गिरा भी था, लेकिन उसके बाद कंटिन्यूअस अप चलता गया और फरवरी में सात सौ तीस के ऊपर पहुंच गया। तो केवल छह महीनों के अंदर copper के अंदर दो सौ आठ रुपये जितनी बड़ी तेजी हमने देखी, दो सौ से ज़्यादा रुपए की तेजी केवल छह महीनों के अंदर देखी। ये बहुत ही रेयरली ऐसी घटना होती है, more than forty percent up move copper में जो आया। तो जिन भी क्लाइंट्स ने हमारे उस Technical Analysis को फॉलो किया, जो भी दर्शकों ने हमारे Technical Analysis को फॉलो किया, उन्हें छः महीने में बहुत ही अच्छा मुनाफा हुआ। इसके बारे में मैंने फरवरी अठारह अठारह फरवरी दो हज़ार इक्कीस, अठारह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को भी एक अपडेट डाला था। जिस दिन वो अपडेट मैंने वीडियो अपलोड किया था उस दिन copper छह सौ पचास के आसपास था, लेकिन उसके एक ही हफ्ते के अंदर वहां से भी seventy rupees more than ten percent again ऊपर चढ़ गया। तो इस प्रकार से Technical Analysis बहुत ही सटीक होता है। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की एन एस ई एकेडमी से I am a certified technical analyst और ग्यारह सालों से मार्केट में काम करता हूं और पहले से commodity market के प्रति थोड़ा ज़्यादा झुकाव है और Commodities हमारी डे टू डे लाइफ में जो फिजिकल चीज़ें हैं उससे जुड़ा हुआ है, तो वो एक आ, अच्छा प्लेटफॉर्म है। commodity market से बहुत ही अच्छा प्रॉफिट मुनाफा हम कमा सकते हैं घर बैठे। तो आप हमारी Technical Analysis trading tips को फॉलो करके आप भी इसका बेनिफिट ले सकते हैं। मुझसे कांटेक्ट करने के लिए आप मेरे व्हाट्सएप टेलीग्राम नंबर के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और वीडियो की स्क्रॉल लाइन में आपको हमारा नंबर प्राप्त हो जाएगा। तो commodity market का एक बेनिफिट ये है कि अगर आप नौकरी करते हैं, आपका फिक्स टाइमिंग है सुबह नौ बजे से शाम को पाँच बजे तक का, तो उसके बाद भी commodity market रात को साढ़े ग्यारह बजे तक चलता है, जो नॉन एग्री Commodities है, नॉन एग्रीकल्चर प्रोडक्ट Commodities है, तो नौकरी के बाद भी आप उसमें काम कर सकते हैं। जो बिजनेस करते हैं वो भी आ, किसी भी टाइम उसमें देख सकते हैं। और commodity market का विशेष चीज़ ये है कि इसमें बहुत ज़्यादा Commodities नहीं है, गिनी चुनी Commodities है, तो दस अलग अलग Commodities, दस पंद्रह Commodities है, उस पे ध्यान रखना है। अगर आप एग्रीकल्चर Commodities में काम करते हैं तो वो अलग है, उसमें ज़्यादा Commodities है। नॉन एग्रीकल्चर Commodities गिनी चुनी Commodities है, तो उसमें आप फोकस अच्छे कर सकते हैं। लेकिन जबकि stock market की बात करें तो उसमें हज़ारों शेयर्स हैं, तो और उसमें मैनिपुलेशन भी होता है। उस शेयर किस कंपनी के है, उस कंपनी के इंटरनल बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें पता नहीं होती है। लेकिन Commodities का ज़्यादातर ग्लोबली न्यूज़ मिल जाता है, हालांकि न्यूज़ लेट आता है और Technical Analysis उस पर पहले काम कर लेता है, तो Technical Analysis ज़्यादा फॉलो करना ज़रूरी होता है। और आजकल मार्केट में Technical Analysis ट्रेंड के ऑपोजिट डायरेक्शन में भी मार्केट पार्टिसिपेंट्स Commodities को, स्टॉक्स को, इंडेक्स को खींचते हैं। तो इसलिए इसमें एक्सपीरियंस की भी ज़रूरत होती है, पेशेंस रखनी पड़ती है, करेज रखनी पड़ती है। तो आज मैं आप सबके सामने मार्च दो हज़ार इक्कीस में जो copper गिरा है, तो गिरते हुए कमोडिटी में भी हमने अपने क्लाइंट्स को कैसे बहुत ही अच्छा प्रॉफिट करके दिया है, तो उसकी समरी, उसका डिटेल्स मैं आपके सामने प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट आपके सामने प्रस्तुत करूंगा और पूरा वीडियो बाकायदे अपने क्लाइंट के ट्रेडिंग अकाउंट के बैक ऑफिस में लॉगिन करके आपको वो वीडियो के माध्यम से दिखाऊंगा। कुछ लोगों ने कहा कि फोटो मॉर्फिंग भी आजकल बहुत होता है, तो सिर्फ एक स्क्रीनशॉट पे भरोसा नहीं होता, तो मैं आज वीडियो में दिखा रहा हूँ लॉगिन करके लाइव, तो आप देख लीजिए। और उसमें ट्रेड समरी भी होगी, डेट वाइज प्रॉफिट लॉस होगा, सारी डिटेल्स आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। तो आप भी इस प्रकार से हमारी technical analysis, trading tips, advisory service को फॉलो करके अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। तो जुड़ जाइए हमारे साथ, इंतजार मत कीजिए, क्योंकि समय सबसे मूल्यवान होता है और सही समय का बेनिफिट उठाना वही अक्लमंद व्यक्ति की निशानी होती है।
अब मैं आप सबके सामने मार्च दो हज़ार इक्कीस का लेखा जोखा प्रस्तुत करूंगा। ये आ, हिंदी में शुरुआत कर रहा हूं, इसके बाद इंग्लिश में भी बोलूंगा। I will also speak in English, so those who do not understand Hindi can skip this to halfway to listen in English. पहले हिंदी में बात कर लेता हूं। तो हमारी trading advisory service, trading tips और ट्रेडिंग गाइडेंस, हमारे मेंटरशिप के अंदर जो भी क्लाइंट्स ने ट्रेडिंग किया है उनमें से किसी एक क्लाइंट के ट्रेडिंग अकाउंट के बैक ऑफिस में लॉगिन करके आज मैं आपको मार्च दो हज़ार इक्कीस का ट्रेड्स, प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट वगैरह दिखाऊंगा। ध्यान से देखिएगा। अगर आपने अभी तक हमारी investment advisory service, trading tips या इन्वेस्टमेंट गाइडेंस, मेंटरशिप नहीं लिया है तो आप देख सकते हैं कैसे हम अपने क्लाइंट्स को बहुत ही अच्छा प्रॉफिट महीने दर महीने करवाते हैं। आप भी हमसे trading advisory service, trading tips लेकर के इसी तरह से हर महीने प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो यहाँ पर अभी मैं आपके सामने प्रस्तुत करूंगा मार्च दो हज़ार इक्कीस का प्रॉफिट लॉस समरी।
ट्रेड डिटेल्स भी दिखा दूंगा। तो यहाँ सबसे पहले मैं कमोडिटी का आपको दिखाता हूँ। यहाँ कमोडिटी सेगमेंट में सिलेक्ट कर रहा हूँ, प्रॉफिट लॉस में कंबाइंड ले रहा हूँ, रियलाइज्ड भी ले सकता हूँ, उसमें फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि वही है। और जो ड्यूरेशन ले रहा हूँ वो फरवरी ट्वेंटी सेकंड से ले रहा हूँ, क्योंकि फरवरी ट्वेंटी सेकंड से हमने आ, मार्च फ्यूचर्स में ट्रेडिंग शुरू किया था और छब्बीस मार्च तक किया था। तो ट्वेंटी सेकंड फरवरी से छब्बीस मार्च तक का मैं ड्यूरेशन ले रहा हूं यहां पर। और जिस सिंबल या जिस कमोडिटी में ट्रेड किया था वो copper है, तो यहां पर मैं डाल देता हूं copper इक्कीस मार्च फ्यूचर। तो copper का दो हज़ार इक्कीस का मार्च महीने का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स, उसमें हमने बाईस फरवरी से छब्बीस मार्च तक trading tips, trading advisory service दी थी। तो उसका यहाँ प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट यहाँ जनरेट होगा और यहाँ आप देख सकते हैं realised profit and loss seventy seven thousand one hundred twenty five. जी हाँ, तो ये ट्वेंटी सेकंड फरवरी से ट्वेंटी सिक्स्थ मार्च, ये लगभग एक महीना है। ट्रेडिंग डेज अगर आप गिने तो five weeks twenty five trading days है, ट्वेंटी फाइव ट्रेडिंग डेज। इसमें जो रेड बॉक्सेस दिख रहे हैं ये इन दिनों में लॉस हुआ है और जो ग्रीन बॉक्सेस देख रहे हैं उसमें प्रॉफिट हुआ है। तो अगर आप कैलकुलेट करें तो दो, चार, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, थर्टीन ट्रेडिंग डेज ऐसे थे जिसमें लॉस हुआ है और ट्वेल्व ट्रेडिंग डेज ऐसे थे जिसमें प्रॉफिट हुआ है। लेकिन फिर भी फिर भी ओवरऑल प्रॉफिट में है हम और seventy seven thousand one hundred twenty five का प्रॉफिट सिर्फ copper के मार्च फ्यूचर्स में लगभग एक महीने फाइव वीक्स में कमाया है। कैसे कमाया है वो सारा डिटेल्स मैं यहाँ पर आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। डे वाइज पहले देख लेते हैं, फिर आपको Trade Summary भी दिखाऊंगा। देखिए, पहली शुरुआत ट्वेंटी सेकंड फरवरी को फर्स्ट डे लॉस हुआ था, ट्वेल्व थाउजेंड का लॉस।
लेकिन नेक्स्ट डे चौदह हजार चार सौ पचानवे, fourteen thousand five hundred ninety five का प्रॉफिट था ट्वेंटी थर्ड फरवरी को। ट्वेंटी फोर्थ मार्च को अगेन लॉस था एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो ऐसा नहीं है कि मार्केट में लॉस नहीं होगा, लॉस भी होता है, प्रॉफिट भी होता है, लेकिन ओवरऑल Technical Analysis सही है तो ओवरऑल हम प्रॉफिट में आ ही जाते हैं। उसके बाद ट्वेंटी फिफ्थ मार्च को forty three thousand three hundred seventy five का प्रॉफिट। तो ये है पेशेंस। पहले दिन लॉस हुआ तो हिम्मत हार के निकल जाएंगे तो नहीं चलेगा, फिर प्रॉफिट हुआ, प्रॉफिट के बाद फिर बड़ा लॉस हुआ, लेकिन फिर भी हिम्मत थी, Technical Analysis पे भरोसा था, तो क्लाइंट्स ने हमारी टिप्स को कंटिन्यू किया, फॉलो करते रहे और forty three thousand three hundred seventy five का प्रॉफिट ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी को हुआ। छब्बीस फरवरी को thirty four thousand eight hundred twenty five का प्रॉफिट। तो देखिए Technical Analysis सही था, लेकिन बीच में मार्केट ऑपोजिट डायरेक्शन में जाता है तो लॉस भी होता है। फर्स्ट मार्च को ट्वेल्व थाउजेंड का प्रॉफिट, सेकंड मार्च को ट्वेल्व थाउजेंड का लॉस, थर्ड मार्च को बीस हजार का लॉस, फोर्थ मार्च को eighteen thousand profit, fifth March को twelve thousand profit, eighth March को twelve thousand loss, ninth March को ten thousand loss, tenth March को एट थाउजेंड का लॉस, इलेवेंथ मार्च को ग्यारह सौ का प्रॉफिट, ट्वेल्थ मार्च को सेवन फिफ्टी का लॉस। तो ये जो सेकंड वीक था मार्च का सेकंड वीक, वो बहुत ही बुरा था, लेकिन फिर भी क्लाइंट ने कंटिन्यू किया फॉलो करना। और पंद्रह मार्च को छह हजार का लॉस, सोलह मार्च को दो हजार आठ सौ का लॉस, सत्रह मार्च को दो हजार पांच सौ का प्रॉफिट, अठारह मार्च को छह हजार का लॉस, उन्नीस मार्च को तीन हजार चार सौ नब्बे का प्रॉफिट। तो मार्च का सेकंड और थर्ड वीक अच्छा नहीं रहा ओवरऑल, लेकिन देखिए लास्ट वीक शुरू होते ही ट्वेंटी सेकंड मार्च को thirty one thousand nine hundred profit, twenty third March को eleven thousand six hundred profit, twenty fourth March को सेवनटीन थाउजेंड प्रॉफिट, पच्चीस मार्च सात हजार सात सौ का लॉस, छब्बीस मार्च चार सौ पैंतीस का लॉस। तो आखिर के दो दिन में भी लॉस था और copper मार्च फ्यूचर्स में ट्रेड करने की जब शुरुआत की तो फर्स्ट डे भी लॉस था। लेकिन ओवरऑल ओवरऑल आप इसका टोटल कैलकुलेट करेंगे तो ये छियासी हज़ार प्रॉफिट होता है। अब यहां सतहत्तर हज़ार दिखा रहा है क्योंकि नौ हज़ार ब्रोकरेज और सेबी चार्जेस, कमोडिटी एक्सचेंज के चार्जेस, वो सब चार्जेस माइनस करने के बाद नेट प्रॉफिट हुआ seventy seven thousand one hundred twenty five. तो हम यहाँ पर अपने क्लाइंट्स को जो भी trading tips देते हैं, एडवाइजरी सर्विस देते हैं, वो Technical Analysis के बेस पे होता है। I am a certified technical analyst. National Stock Exchange of India के द्वारा एन एस ई एकेडमी चलाई जाती है। एन एस ई एकेडमी से मैं सर्टिफाइड Technical Analyst हूं और ग्यारह सालों से मार्केट में काम करता हूं। शुरू से ही मुझे commodity trading का ज़्यादा झुकाव था commodity trading के प्रति। और आप में से बहुत सारे दर्शक जानते होंगे कि जब सैमको सिक्योरिटीज और सी एन बी सी आवाज टीवी चैनल के द्वारा trading competition, live trading competition रखी गई थी, तो उसमें भी कमोडिटी में मैं विनर बना था। तो commodity trading के द्वारा बहुत ही अच्छी कमाई कर सकते हैं। commodity trading में मेहनत थोड़ी ज्यादा होती है क्योंकि ये सुबह नौ बजे से रात को साढ़े ग्यारह बजे तक लगभग पंद्रह घंटे ट्रेडिंग चलती है, तो उसमें ध्यान रखना होता है। साथ ही इसमें ग्लोबल, पूरे विश्व में जो भी उतार चढ़ाव पॉलिटिक्स में, इकोनॉमिक्स में जो भी इवेंट्स होती है, उसका भी Commodities के ऊपर तुरंत इफेक्ट होता है, तो इसलिए उसमें ज्यादा ध्यान रखना पड़ता है। लेकिन फिर भी इसमें कमाई के अच्छे मौके होते हैं। तो आपके सामने ये प्रस्तुत किया, मार्च दो हज़ार इक्कीस में copper फ्यूचर्स में ट्रेड करके हमने अपने क्लाइंट्स को मोर देन सतहत्तर हज़ार का प्रॉफिट करके दिया है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपको भी ऐसा प्रॉफिट हो तो आप हमारी trading advisory service, investment mentorship, trading tips ले सकते हैं। अब मैं आपको समरी भी दिखा देता हूं, ट्रेड समरी। तो यहां पर देखिए, यहां पर आप देख सकते हैं, तो इस तरह से ये सभी डेट वाइज ट्रेड समरी है copper की। तो ये ट्रेड समरी आपके सामने रखी और इससे पहले आपने यहाँ देख लिया पूरा डेट वाइज भी मैंने आपको बता दिया किस डेट में कितना प्रॉफिट। तो पच्चीस ट्रेडिंग डेज हमने copper के मार्च फ्यूचर्स में काम किया, उसमें तेरह डेज लॉस वाले थे, बारह डेज प्रॉफिट वाले थे। लेकिन Technical Analysis सही था, इसलिए जब प्रॉफिट हुआ, बहुत बड़ा बड़ा प्रॉफिट हुआ, जैसे पच्चीस फरवरी एक ही दिन में तैंतालीस हज़ार का प्रॉफिट, छब्बीस फरवरी को चौंतीस हज़ार का प्रॉफिट, बाईस मार्च को इकतीस हज़ार नौ सौ प्रॉफिट, तेईस मार्च को ग्यारह हज़ार प्रॉफिट, चौबीस मार्च को सत्रह हज़ार प्रॉफिट। तो ऐसे बड़े बड़े प्रॉफिट्स हमने देखे हैं। तो मार्केट में अप डाउन आती रहती है, Technical Analysis सही हो हमारा तो लॉस के बाद प्रॉफिट हो ही जाता है, लॉस भी रिकवर हो जाता है और उससे आगे प्रॉफिट भी होता है। तो फेथ रख करके trading tips पे कंटिन्यूअस काम करना पड़ता है, तभी सक्सेस मिलता है।
Hello friends, how are you all? Uh, welcome you all to this video and to my YouTube channel. Uh, this video is going to be very interesting and very uh, informative and very beneficial. So uh, watch this video till end without skipping. If you understand Hindi, then watch this video uh, from the beginning. So the beginning part contains the Hindi. अगर आप हिंदी समझते हैं तो वीडियो के शुरुआत से देखिए, क्योंकि शुरुआत में हिंदी में बताया गया है। And the second part of the video is in English. So those who understand English can continue here. This video is going to be uh, very informative, very beneficial, very interesting. So please watch this. If you haven't subscribed our YouTube channel, please click on the red subscribe button and click on the bell icon. Uh, it's free. You can, uh, there are no charges for subscribing our YouTube channel. You can subscribe and click on bell icon so that you can receive the notification of our similar videos. I have another YouTube channel, uh, Make Money with Stock Market Guru Aanandji. So that is uh, only for the videos about investment and trading. So I'll put this video on that YouTube channel also. And on this YouTube channel, Anubhavi Pandit, I will uh, uh, try to put only videos related to astrology and predictions. But for the time being, I am putting this video on this uh, YouTube channel, Anubhavi Pandit also. So those who are interested in our stock market related videos, please do subscribe our another YouTube channel, Make Money with Stock Market Guru Aanandji. So let's start. In this video, I'm going to discuss about uh, commodity trading, copper trading, uh, profitable trading and mega profits. So many of our uh, viewers were asking us that uh, uh, what happened to our uh, copper trading uh, advisory service, because the copper is falling in March two thousand twenty-one. So what happened to that? Because in September two thousand twenty, I had uploaded a video on this channel uh, and I had told that we should uh, buy copper for few months and copper will rise very high and uh, we can get a good profit.
Uh, I had uploaded that video on thirteenth September two thousand twenty, and uh, I had discussed about uh, uh, all the commodities, uh, gold, silver, copper, natural gas, crude oil, et cetera. And uh, I had uh, at that time copper was trading at rupees five hundred twenty-four. Then it uh, came down to rupees five hundred, but then it started going up, and in the month of February two thousand twenty-one, copper made a high of seven hundred thirty-two rupees. Yes, so almost forty percent increase in just six months, more than two hundred rupees rise in copper prices in six months. This is very uncommon. This happens very rarely. And, uh, those who followed our technical analysis about copper, they made a big money, they made a huge profit. So now in March two thousand twenty-one, copper has been falling and it has fallen a uh, good amount. So people were asking what happened to that. So in this video, I'm going to show you what was our advisory service, what was our trading tips, and how we gave profit to our clients in copper in March two thousand twenty-one. So, uh, I will show you all the details about, uh, date wise profit loss, about, uh, trade summary and all those things. So keep watching, and, uh, if you want to join us for profitable trading, if you want to recover your losses, if you want to make big money from stock market, commodity market, then contact us. Our WhatsApp, Telegram, uh, contact details are given in the video scroll line and in the video description. If you have any other questions, you can ask us in the comments. So feel free to contact us, feel free to comment, feel free to ask anything about stock market or investment. Regarding commodity trading, uh, commodities are uh, integral part of our life. We see uh, these uh, uh, commodities in our physical world, and commodity trading is a little bit uh, different than the stock market, because commodity trading, especially non-agriculture commodities, uh, trading happens for uh, from nine o'clock in the morning till eleven thirty p m at night. So almost fifteen hours a day. So those people who do job from nine to five p m, they can also look into the commodities after their office hours. So they can also uh, pay their attention to the commodities, and business people can uh, do anytime. So that's a fifteen hours trading, and uh, commodities are directly impacted by global events, by uh, global circumstances and all those things. Another important thing about commodities is that There are few commodities to focus on, unlike the stock market, because in stock market there are thousands of shares, thousands of companies are listed on stock market. You cannot uh, focus on every share, every stock uh, every time. But here there are very few commodities, uh, roughly ten fifteen commodities. You can easily pay attention to the prices, to the movements of the commodities, and you can take uh, your uh, bull bets or bear bets on any of your uh, commodities which you are interested in, and you have a good uh, fifteen hours time to cover your trades. So intraday trading is also uh, very uh, good in commodities, and you can also carry forward if you have uh, proper technical analysis and if you have good uh, balance in your trading account. And I am a certified technical analyst. I am certified by National Stock Exchange Academy, and I am into stock market trading for more than uh, eleven years, and uh, many people of you know that I was a winner in commodities also in uh, the live stock market trading competition which was organized by Samco Securities and C N B C Awaaz T V channel. So I won't take much time, and uh, here is the uh, details of March two thousand twenty-one.
Now I am going to show you the summary of profit and loss in the month of March two thousand twenty-one. And here you can see I have logged into the back office of uh, a client for whom we provide trading management service and trading advisory service. So uh, here we have selected the segment commodity, and uh, we have selected the date range from twenty-second February to twenty-sixth March two thousand twenty-one, because this is the duration in which we provided trading tips and advisory service for trading in commodity in copper two thousand twenty-one March futures contract. So here you can see it is showing realized profit seventy-seven thousand one hundred twenty-five. Yes, this is the net realized profit in five weeks, just approximately one month from twenty-second February to twenty-sixth March. And here in this calendar you can see red boxes and green boxes. Red boxes are showing loss making days, green boxes are showing profit making days. So out of five weeks, twenty-five trading days, there have been thirteen days when we made losses and twelve days we made profits. But still overall we are in profit, and that is not a small profit, it's seventy-seven thousand one hundred twenty-five profit.
So now I will show you uh, details date wise, and then I will also show you trade summary. The first day, twenty-second February, when we started trading in copper March two thousand twenty-one future contract, the first day we had a loss of twelve thousand, but uh, the client continued on having faith on our technical analysis. Next day there was a profit of fourteen thousand four hundred ninety-five. Again on another day, twenty-fourth February, there was a loss of eighteen thousand five hundred. So market will test your patience, market will test your confidence, market will uh, trust your, uh, market will test your trust, market will test your uh, guts. And then if you continue working, continue uh, following the technical analysis, look, twenty-fifth February profit of forty-three thousand three hundred seventy-five, and twenty-sixth February profit of thirty-four thousand eight hundred twenty-five. So the initial first day and third day were gave big loss, approx thirty thousand loss in two days, but in other three days fourteen thousand, forty-three thousand and thirty-four. So ninety thousand profit in three days and thirty thousand profit uh, loss in two days. So this way uh, market would uh, not give you profit every day. Market would surely give you losses, market would surely pull you back, but you need to have faith in technical analysis, you need to have patience, you need to have courage, you need to have persistence. Only then you can conquer, uh, and only then you can make profit, only then you can succeed. Then uh, in the month of March, first March there was a profit of twelve thousand, second March loss of twelve thousand, third March loss of twenty thousand, fourth March profit of eighteen thousand, fifth March profit of twelve thousand, then second week of March, eighth March twelve thousand loss, ninth March ten thousand loss, tenth March eight thousand loss, eleventh March eleven hundred profit, and twelfth March seven fifty loss. So the second week of March was very bad. Overall it was a loss making week, but still the client had faith and we continued trading. fifteenth March again loss, six thousand loss. sixteenth March loss of two thousand eight hundred. seventeenth March profit of two thousand five hundred.
eighteenth March loss of six thousand, nineteenth March profit of three thousand five hundred approximately. So the third week of March was not was also not so good. That was also almost loss making week. So the second week of March and third week of March were overall loss making weeks, but still there is faith in technical analysis, there is faith in uh, the guidance, and con client continued to follow our technical analysis, our trading tips. And look, the last week of March, twenty-second March, profit of thirty-one thousand nine hundred, twenty-third March profit of eleven thousand, twenty-fourth March profit of seventeen thousand. So big profit making week, the last week of March. twenty-fifth March loss of seven thousand seven hundred and twenty-sixth March loss of four hundred thirty-five. So last two days of the March were loss making. Even the first, very first trading day of the copper March future, that was also loss making, but still out of twenty-five trading days we had thirteen loss making days and twelve profit making days. Still we made a total profit, net profit of seventy-seven thousand. If you make a uh, sum total of this uh, daily profits and loss, then you will come to a figure of eighty-six thousand profit. But out of that eighty-six thousand profit, nine thousand was uh, uh, in uh, nine thousand were into the charges of SEBI charges, exchange charges, brokerage charges, and all those things. Nine thousand were deducted and net profit came seventy-seven thousand one hundred twenty-five. So this way we need to follow uh, technical analysis, we need to have patience, we need to have courage, we need to keep going despite having ups and downs, and only then we can reach a good successful end. Let me also show you the trade summary. Uh, I showed uh, you date-wise profit and loss. Now I will show you the trade summary. Uh, here is the trade summary, and here you can see the date-wise trade. We started on twenty-second February in copper two thousand twenty-one March future, and we continued uh, till the end of March. So here uh, which uh, rate we bought, which rate we sold the copper future contracts. You can see it's not a one or two trades, there are uh, many trades, and we continued till the end of March. We started in the last week of February, and which rate we bought, which rate we sold, all this trade summary that you can see over here. So this is how uh, we provided the trading tips, and the client followed our tips and got the benefit of more than seventy-seven thousand profit in just five weeks. I have been trading in uh, stock market and commodity market for more than eleven years now, and uh, I have a good uh, grip over the commodity market especially, and I am a technical analyst, certified technical analyst from National Stock Exchange Academy. So on basis of my uh, technical analysis, on basis of my uh, experience of more than a decade, I provide trading tips, advisory service and mentorship to people who want to make money through stock market and commodity market. So those of you who haven't yet started availing my trading advisory service or trading tips or investment advisory service, you are most welcome. Come on, join me and make good money under my guidance. Thank you for watching. Best wishes to you all. You can contact me through WhatsApp, Telegram. You have my details in the video scroll line and in the video description. Thank you.